हेलो फ्रेंड्स, winners academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, डेली 15 मिनट की पढ़ाई से 30 में से 30 अंक पाएं। आपको सिर्फ कुछ टिप्स फॉलो करना है और डेली 15 मिनट की पढ़ाई से आप 30 में से 30 अंक ला पाएंगे, जिसके लिए आपको हमारे बहुविकल्पी प्रश्नों का video पूरा देखना है और उसके बाद अपनी नोटबुक में वे सभी सवालों को लिख लेना है। हमने आपके लिए 500 बहुविकल्पी प्रश्न तैयार किए हैं जो डेली आपको मिलता रहेगा। आपको रोज एक video के notes अपनी कॉपी में लिख लेना है। ऐसे करने से एग्जाम में जिस तरह के सवाल पूछे जाते हैं उसकी पूरी तैयारी हमारे video से हो जाएगी। इसके साथ ही हमारी डिस्क्रिप्टिव क्लास की भी video आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे करने के लिए बहुत हेल्पफुल होगी, जिसमें हम 20 अध्याय का डिटेल कॉन्सेप्ट आपको समझाएंगे। ये सभी video पाने के लिए आपको एक बार लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना है। तो चलिए देखते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। शैशव काल की अवधि है जन्म से 2 वर्ष तक, जन्म से 3 वर्ष तक, 2 से 3 वर्ष तक, जन्म से 1 वर्ष तक। इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, जन्म से 2 वर्ष तक। अगला सवाल, पियाजे के अनुसार 2 से 7 वर्ष के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की अवस्था में है। किस अवस्था में? हमें खाली स्थान में बताना है किस अवस्था में होता है। ऑप्शन ए औपचारिक संक्रियात्मक, ऑप्शन बी मूर्त संक्रियात्मक, ऑप्शन सी संवेदी गतिक, ऑप्शन डी पूर्व संक्रियात्मक। इसका जो सही जवाब है ऑप्शन डी पूर्व संक्रियात्मक। हमारा अगला सवाल है, विकास खालिस्तान से खालिस्तान की ओर बढ़ता है। तो यहाँ पे हमें जो सही जवाब है वो दोनों ब्लैंक में हमें भरना है। ऑप्शन ए जटिल से कठिन, ऑप्शन बी विशिष्ट से सामान्य, ऑप्शन सी साधारण से आ, आसान और ऑप्शन डी सामान्य से विशिष्ट। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है। तो हमारा जो सही ऑप्शन रहेगा ऑप्शन डी सामान्य से विशिष्ट। हमारा अगला सवाल है, जब वयस्क सहयोग से सामंजस्य कर लेते हैं तो वे बच्चे के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित क्षमता के स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम को सुगम बनाते हैं। इसे कहा जाता है ऑप्शन ए सहयोग देना, ऑप्शन बी सहभागी अधिगम, ऑप्शन सी सहयोगात्मक अधिगम, ऑप्शन डी समीपस्थ विकास। इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए सहयोग देना। चलिए अगला सवाल देखते हैं। नवीन जानकारी को शामिल करने के लिए वर्तमान स्कीमा मतलब अवधारणा में बदलाव की प्रक्रिया क्या कहलाती है? मतलब जो खाली स्थान है हमें उसमें एक सही शब्द भरना है। पहला ऑप्शन है आत्मसातकरण, ऑप्शन बी समायोजन, ऑप्शन सी अहम केंद्रिता, ऑप्शन डी अनुकूलन। इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए आत्मसातकरण। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
मध्य बालावस्था में भाषा खालिस्तान के बजाय खालिस्तान अधिक है, मतलब हमें दो शब्द दिए जाएंगे जिसमें हमें एक सही जवाब निकालना है। तो ऑप्शन ए है सामाजिकृत के बजाय अहम केंद्रित, ऑप्शन बी जीववादी के बजाय समाजीकृत, ऑप्शन सी परिपक्व के बजाय अपरिपक्व और ऑप्शन डी अहम केंद्रित के बजाय समाजीकृत। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन ए मध्य बालावस्था में भाषा समाजीकृत के बजाय अहम केंद्रीय अधिक होती है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। बाल केंद्रित शिक्षा में शामिल है। ऑप्शन ए बच्चों का एक कोने में बैठना, प्रतिबंधित परिवेश में अधिगम, ऑप्शन सी वे गतिविधियां जिनमें खेल शामिल नहीं होते, ऑप्शन डी बच्चों के हस्तपरक गतिविधियां। इसका जो सही जवाब है ऑप्शन डी बच्चों के लिए हस्तपरक गतिविधियां। अगला सवाल देखते हैं। कक्षा अध्यापक ने राघव को अपनी कक्षा में अपने कीबोर्ड पर स्वयं द्वारा तैयार किया गया मधुर संगीत बजाते हुए देखा। कक्षा अध्यापक ने विचार किया कि राघव में खालिस्तान बुद्धि उच्च स्तरीय, मतलब हमें बताना है कि किस प्रकार की बुद्धि उच्च स्तरीय थी। ऑप्शन ए शारीरिक गतिबोधक, ऑप्शन बी संगीतमय, ऑप्शन सी भाषाई, ऑप्शन डी स्थानिक। इसका जो सही जवाब है ऑप्शन बी संगीतमय। राघव में संगीतमय बुद्धि उच्च स्तरीय थी। चलिए देखते हैं अगला सवाल। जब एक शिक्षक यह समझता है कि स्वाभाविक रूप से लड़के गणित में लड़कियों से अच्छे हैं, यह दर्शाता है कि अध्यापक है, मतलब अध्यापक किस प्रवृत्ति के हैं। पहला लिंग जेंडर पक्षपाती, दूसरा शिक्षाप्रद, तीसरा सही दृष्टिकोण वाला और चौथा नीति परक। यहाँ पे हमें बहुत साफ-साफ दिख रहा है कि लड़के और लड़कियों में यदि कोई भेदभाव करता है तो यह जेंडर पक्षपाती होता है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए लिंग या जेंडर पक्षपाती। चलिए अगला सवाल देखते हैं। समावेशी शिक्षा मानती है कि हमें खालिस्तान के अनुरूप बदलना चाहिए, मतलब हमें ये बताना है कि हमें किस परिप्रेक्ष्य के अनुरूप बदलना चाहिए। ऑप्शन ए व्यवस्था या बच्चों के अनुरूप, ऑप्शन बी परिवेश मतलब परिवार के अनुरूप, ऑप्शन सी बच्चे परिवेश के अनुरूप या ऑप्शन डी बच्चे या व्यवस्था के अनुरूप। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए व्यवस्था और बच्चों के अनुरूप हमें बदलना चाहिए। जो समावेशी शिक्षा होती शिक्षा मानती है कि हमें व्यवस्था और बच्चों के अनुरूप बदलना चाहिए। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। आपको हमारा video कैसा लगा और आपको किन-किन सब्जेक्ट के video चाहिए हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप और फेसबुक की लिंक दी हुई है जिससे जुड़कर आप फ्री notes भी वहां से ले सकते हैं। video देखने के लिए thank you guys, मिलते हैं अगले video में। Thank you.